मेश राशी, यह दिन आपके लिए अच्छा है, कुछ भाग दौर तो जुरूर रहेगी, लेकिन फिर भी आपको अच्छा लगेगा, आपके कुछ रुके हुए कारे बंग सकते हैं, कुछ कारे समर सकते हैं, इस दिन अपने रिष्टे नातों का विशेज ध्यान लखे, कोई अच्छा वक्त है, इस वक्त का सदुपियों करने की ज़रूरत है, इस दिन किये गए कारे का आपको विशेश लाब मिलेगा, हाँ, थोड़ी अकुलाहत, व्याकुलता ये रहेगी, शरीर में थोड़ा सा आलच से भी रहेगा, लेकिन उन सब के बावजूद आपका दिन ब लेते समय, जरा सचेत रहने के आउशक्ता है, आप डाल का दान, कोई भी डाल हो, लेकिन डाल का दान अवश्य करने किसी घरीब को हुजी सब्टिक करेंगे, करक राशी, आपके लिए समय अच्छा है, इस समय का सदुप्यों करने के आउशक्ता है, ये दुपी भागदौर बहुत रहेगी, ठकन में महसूस करेंगे, बावजूद उसके ये दिन अच्छा है, कुछ रुके हुए कारे आपके पूर्ण हो सकते हैं, मन में ओज है और अब श्वास है, हाँ, थोड़ी हेल्थ कमजोर हो सकती है, सर्दी नजले खासी जो खायम का ख्या लखें, गुनगुना पानी पिए, नाग साफ करें, फिर अपना दिन शुरू करें, प्रभू साब ठीक करेंगे, सिंग राशी, समय आपके लिए अनुकूर है, भाग के पक्ष अच्छा है, मेनत जरूर ज्यादा करनी पड़ेगी, लेकिन भाग समरेगा, अचानक कोई यात्रा करनी पड़ सकती है, दाहिनी कलाई में हरे रंका धा गमा दें, दिन शुरू करें, प्रभू साब ठीक करने राशी, इस दिन बोलना बहुत समल कर होगा, आपकी वानी की वज़े से आपको नुक्सान हो सकता है, किसी की मिन्दा किसी से भी करने के आउशकता, नहीं और अपने राज भी किसी को मत बताईएगा, पढ़ाय लिखाई के लिए दिन बहुत अच्छा है, एक छोटा स उपाय कर लें, तो सब ठीक रहेगा, दूर्वा को अच्छे से धोकर, गनपती जी को अर्पित करके, ध्यानस्त होके, उनका नाम लेके, फिर अपने दिन शुरू कीजे, तो सब ठीक करेंगे, तुला राशी, वक्त आपके लिए थोड़ा सा कमजोर दिखाई दे रहा है, अरी आप वहन चला रहे हैं, तो एक्स्टा प्रिकॉशन बरतियेगा, तेज गती से मच चलाईएगा, मुवाय के बात करते हुवे वहन मच चलाईएगा, शानती से अपना काम कीजेगा, एक छोटा सा उपाय बता रहा हूं, नमस्रवाय का जब करके, फिर अपने काम पर ज कीजेगे, एक खास बात कहना चाहता हूं, इसी खास व्यक्ति से मिलकर या बात करके आपको बहुत अच्छा भी लगेगा और लाप भी होगा, एक छोटा सा उपाय आप जरू करें, अरहर की डाल कजान किसी घरीब को अश्य कर देंगा, धन और राशी, ये समय आपके और आपकी कोई परिशानी खत्म भी हो सकती है, बसे एक छोटा सा उपाय आवश्य करें, कि आज आप पीले वस्तर का दान जरूर कर दीचेगा, मकराशी, इस दिन सोच समझ कर काम करना है, वाहन तो खास तोर से बहुत सोच समझ कर चलाना है, यदि आप आग या केमिकल्स पर काम करते हैं, तो विशेश रूप से अपना ध्यान रखेगा, या बिजली का काम करते हैं, तो भी विशेश रूप से अपना ध्यान रखेगा बाकी कुछ इंता की बात नहीं दूद का दान करी अपने काम पर जुटी है बड़े निर्णे अकेले मत मीजे का बस इतना नहां लखें कुम्बराशी समय तो आपके लिए अच्छा है बड़ा नुकूल है और इस समय का आप लाब उठाने की कोशिश कीजिए लेकिन इस दिन सर आँख गले का विशेश रूप से ध्यान रखने की जरूरत है जिन लोगों को इन्फेक्शन रहता है या सरदी नजला खासी जुखान बहुत जंदी पकरता है वह लोग अपना विशेश रूप से ख्यार रखे एक छोटा सा उपाइजन जरूर कर लीजेगा दाहिनी कलाई में काले रंग का धागा अवश्रुदार्ण करें मीन राशी समय आपके लिए बेहतर है कुछ दिनों से चली आ रही परशानिया खत्म होंगे या आपको उनके हल मिल जाएंगे उत्साह बढ़ेगा लेकिन शरीब आपके घर के बुज़र्गों का थोड़ा सा ढलक सकता है रोग के चैंसे दिखाई दे रहे हैं अपना ख्यार रखे हैं बस एक छोटा सा उपाया वश्र कर दे इस दिन चीनी और आटे का दान जरूर कर देंगे बाकी दूसा अब ठीक करेंगे